राम राम जी, जय Shri Shyam. Manju Mom's cooking classes में आज बन रही है हमारी सर्दियों का स्पेशल methi malai matar, जो कि अभी देखिए सीज़न चल रहा है सरसों का methi का, सॉरी, methi का सीज़न चल रहा है अभी। तो methi जैसे अभी बिल्कुल फ्रेश मिल रही है तो फ्रेश methi को आप किसी भी तरीके से कंज्यूम कर सकते हैं। मतलब इसके थेपला बना सकते हो, इसकी मठियाँ बना सकते हो, सब्जी बना सकते हो, किसी भी तरीके से, लेकिन जो हरी सब्जियाँ हैं उनको हमें खाना चाहिए। तो आज जो मैं ये सब्जी बना रही हूँ आप लोगों के सामने, ये हम बना रहे हैं methi malai matar, जो बिल्कुल ढाबा स्टाइल है, लेकिन रेस्टोरेंट में उनमें बनाई जाती है वाइट ग्रेवी के साथ में। अगर आप लोग कहोगे तो मैं वो रेसिपी भी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी जो रेस्टोरेंट में बनाई जाती है methi malai matar। ये हम यहाँ घर के तरीके से जो एक ढाबा स्टाइल होती है उस तरीके से मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। यहाँ देखिए मैंने लिया है हाफ ऑयल लिया है और हाफ मैंने घी लिया है। ये घी आपको ऐसा लग रहा होगा, ये मैंने काजू फ्राई किए थे, मतलब ड्राई फ्रूट्स फ्राई किए थे, तो उससे हल्का सा घी का क्या है थोड़ा सा कलर चेंज हो गया। तो ये मैंने आधा घी और आधा मैंने लिया है ऑयल। तो ये दोनों चीज़ें मैंने इकट्ठी इसीलिए डाली हैं ताकि जो घी हम डालते हैं ना तो वो अकेला जल जाता है, <clears throat> इसके लिए मैंने दोनों चीज़ें यहाँ साथ में डाली हैं। तो जैसे ही मैंने इसके अंदर घी डाला है, मैं यहाँ डाल रही हूँ एक चम्मच जीरा, जो हमारा साबुत जीरा होता है वो मैं यहाँ डाल रही हूँ। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए। आपको जो जो रेसिपीज़ देखनी है मैं वो आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आपको जो ये रेस्टोरेंट स्टाइल वाइट ग्रेवी बना के कैसे बनाते हैं वो अगर रेसिपी चाहिए तो वो भी आप मेरे साथ में कमेंट्स में बताइए, ताकि वो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँ। या देखिए मैंने घी और ऑयल लिया था, दो से तीन चम्मच थे, जिसमें मैंने डाली है एक चम्मच मैंने डाला है जीरा, एक इंच मैंने लिया है दालचीनी का टुकड़ा, एक चम्मच एक पीस लिया है मैंने बे लीफ, और दो से तीन ली है मैंने हरी इलायची। मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिनको बारीक चॉप करके लिया है। इसी के साथ में मैंने अदरक डाल दी थी और इसी के साथ में मैंने जिंजर डाल दी थी। जिंजर और गार्लिक दोनों डाल दिए थे, दोनों मिला के होंगे एक चम्मच के लगभग, और दो से तीन मैंने डाली है इसमें हरी मिर्ची। तो ये सारी मैंने प्याज के साथ में अच्छे से मैंने चॉप कर लिया। आप चाहो तो एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट आप अलग से डाल सकते हो। ये मैंने यहाँ पे हींग नहीं डाली थी, मैंने हींग अभी डाली है। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। हींग से क्या होता है, डाइजेशन भी अच्छा होता है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो ये सारी चीज़ें डाल के मैं इसको प्याज को और हरी मिर्ची को जो है अच्छे से सौते कर रही हूँ। जैसे ये अच्छे से सौते हुई हैं, मतलब जो प्याज है हमारा वो ट्रांसपेरेंट हो गया है, अच्छे से पक गया, तो मैंने इसके अंदर डाल दिए हमारे मसाले। मसालों में मैंने डाली है आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है मैंने, एक चम्मच डाली है मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची और एक चम्मच डाली है मैंने स्पाइसी लाल मिर्ची और एक चम्मच डाला है मैंने जीरा पाउडर, एक बड़ा चम्मच डाला है मैंने कोरिएंडर पाउडर। ये सारी चीज़ें डाल के मैं इस मसाले को मिक्स कर रही हूँ और मसाला मिक्स होने के बाद में इसको मैं दो से तीन मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ देती हूँ ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से भुन जाए और जो आप अपना घी है, ऑयल है, वो रिलीज़ कर दे। तो जैसे ये मसाले अच्छे से भुन जाते हैं, इन मसालों को भुनने के बाद में हम इसके अंदर ऐड करेंगे दो से तीन तीन टमाटर लिए हैं मैंने। तीन टमाटर की मैंने सिर्फ सिंपली प्यूरी बनाई है, इसको मैंने ब्लांच नहीं किया है, सिंपली प्यूरी बनाई है। अगर आपको इसको हल्का सा ब्लांच करना है, इसका छिलका रिमूव करना है तो आप ब्लांच करके भी ले सकते हो, लेकिन मैंने सिंपली इसको प्यूरी बनाई है। जैसे ही हमने टमाटर डाला है, टमाटर डालते ही सबसे पहले क्या जाएगा, इसके अंदर नमक जाएगा। नमक को मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। नमक से क्या होता है, टमाटर जो हमारा है वो अच्छे से पक जाता है। यहाँ आप देख रहे हो मैं नमक को मोस्टली हाथों से ही डालती हूँ, न कि स्पून से। तो हाथों से क्या है, मुझे किसी ने, जैसे मैं लाइव बनाती हूँ तो लाइव में मुझे किसी ने कमेंट किया था, मीन्स कि मुझे पर्सनली कॉल करके कि जब आप हाथों से नमक डालते हो ना तो घर में बरकत आती है, तो आप हाथों से, तो मैंने उस चीज़ को फॉलो किया है। तो अगर आपको लगे कि भाई हाथों से नमक डालना चाहिए तो आप भी इस चीज़ को ज़रूर फॉलो कीजिए। मुझे वो चीज़ अच्छी लगी और मैंने उस चीज़ को ऑब्जर्व भी किया है कि हाँ, कुछ फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों से। जो कहते हैं ना कि हमारे बड़े बूढ़े जो कहते थे, उन चीज़ों में कहीं ना कहीं कोई चीज़ का लॉजिक होता है। यहाँ देखिए मैंने इसको टमाटर की जो प्यूरी है हमारी अच्छे से ये भुन गई है, आप देख सकते हो अच्छे से इसमें साइडों में ऑयल रिलीज़ हो रहा है। अभी मैं इसको थोड़ा सा और इसको कुक करती हूँ एक से दो मिनट। जो मसाले हैं इसको भुनने में हमारे दस से पंद्रह मिनट लगते हैं। ये जो सब्जी हम बना रहे हैं ना, कभी कभी ऐसा होता है कि देखिए हम सब्जी बनाते हैं, मसाले डाले, फटाफट से सब्जी डाल दी, सारी चीज़ें एक साथ में डाल दी और फिर हमने कुक कर दिया, तो वो सब्जी का वो टेस्ट नहीं आएगा जो आप मसालों को अच्छे से भून के और फिर बनाओगे। तो यहाँ देखिए मुझे दस से बारह मिनट लगे हैं इस मसाले को भूनने में। मैंने अब ये डाले हैं फ्रेश मटर, ये हैं हमारे डेढ़ कप के लगभग, मतलब डेढ़ कटोरी के लगभग ये है हमारे फ्रेश मटर। तो इसको बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप फ्रोज़न ले रहे हो तो हल्का सा आप उसको बॉईल कर सकते हो। यहाँ मैंने देखा है कि मसाला बिल्कुल ड्राई ड्राई सा हो रहा है, तो थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाल दिया गर्म पानी, क्योंकि अभी मसाला भी हमारा पकेगा साथ में और हमारे मटर भी कुक होंगे। तो मटर भुनने के लिए मैंने चार से पाँच मिनट के लिए अगेन इसको लेड लगा के कवर करके और इसको छोड़ रही हूँ ताकि चार पाँच मिनट में मटर जो है हमारे वो थोड़े सॉफ्ट हो जाएँ। लेकिन इसको आपको ध्यान रखना है कि जो पानी की क्वांटिटी है ना वो थोड़ी ठीक रखनी है, क्योंकि जब मटर पकेंगे तो पानी इसके अंदर होना चाहिए, अदरवाइज मसाले क्या भुन जाएंगे। यहाँ मैंने ली है दो बंच के लगभग मैंने लिया है यहाँ पे।
दो कप के लगभग मैंने लिए है यहाँ पे फ्रेश मेथी। इसको मैंने अच्छे से धो ली है, बारीक चॉप कर ली है, बारीक चॉप करके फिर मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। अब ये देखिए यहाँ ये दो कप के लगभग है, डेढ़ कप मैंने डाला है इसमें मटर, मतलब डेढ़ कटोरी डाला है मैंने मटर, और दो कटोरी के लगभग मैंने ली है फ्रेश मेथी। तो मेथी इस टाइम में इतनी भर भर के मिल रही है, सीज़न है तो जो चीज़ सीजनल मिलती है ना उसको आपको खाना चाहिए। और मेथी अगर आप इस तरीके से बनाओगे ना तो घर में बच्चों को भी नहीं पता चलेगा कि भाई आपने किस चीज़ की सब्जी बनाई है। यकीन कीजिए बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। एक बार ट्राई ज़रूर करना इस तरीके से। यहाँ आपको कोई भी मार्केट से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ मैं थोड़ा सा इसको लिड लगा के कुक किए, आप चाहो तो इसको ओपनली भी कुक कर सकते हो। ये पाँच से सात मिनट, दस मिनट मैक्सिमम आपको इसको पकाना है। दस मिनट जब ये अच्छे से पक जाएगी ना तो फिर आप इसको आगे आ, हमें इसके अंदर फ्रेश क्रीम और वो सारी चीज़ें ऐड करनी है। इसमें कई लोग क्या करते हैं, दही भी इसके अंदर ऐड करते हैं, लेकिन मैं यहाँ दही वही कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ, दही नहीं ऐड कर रही हूँ मैं इसके अंदर। इसको मैं बिल्कुल आपको जो ढाबा स्टाइल है वो स्टाइल और जो घर में हम रेगुलर बनाते हैं ना, अगर वाइट ग्रेवी के साथ में जो बिल्कुल रेस्टोरेंट वाली है वो चाहिए तो आप में मुझे वो कमेंट्स में बताना। आपको पूरी प्रॉपर दही वाली चाहिए तो वो भी मुझे बताना, मैं वो रेसिपी भी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। लेकिन एक बार इस तरीके से बनाइए। यहाँ देखिए मैंने इन, इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया, दस से बारह मिनट लगे हैं इसको कुक होने के लिए। तो यहाँ अब मैं सबसे लास्ट में डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा गरम मसाला है, एक चम्मच के लगभग गरम मसाला है। आप चाहो तो इसमें जिंजर को जो हमारी अदरक होती है उसको जूलियन कट करके भी डाल सकते हो, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि जब ये लास्ट में कुक हो जाती है ना तो वो जो अदरक है वो कच्चापन आता है, बच्चे नहीं खाते हैं, बड़े तो फिर भी खा लेते हैं लेकिन बच्चे उस चीज़ को नहीं, उनको नहीं टेस्ट आता है। यहाँ लास्ट में मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी, आप चाहो तो डाल सकते हो, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हो। लास्ट में कई लोग यहाँ पे डालते हैं नींबू का जूस, लेकिन मैंने नहीं डाला है नींबू का जूस। अगर आप चाहो तो एक चम्मच के लगभग आप यहाँ पे नींबू का जूस ऐड कर सकते हो, जिससे हल्का सा खट्टापन आ जाएगा और जो आपकी रेसिपी है इसमें बैलेंस बन जाएगा। यहाँ थ्री फोर्थ कप के लगभग मैंने डाली है घर की जो मलाई होती है वो वाली मैंने ली है, अच्छे से उसको फेंट लिया है और फेंट के वो मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। जब मलाई हम डाल देते हैं ना इसके बाद में हमें इसको ज़्यादा देर कुक नहीं करनी है, सिर्फ दो मिनट के लिए कुक करनी है ताकि जो मलाई हमने डाली है वो अच्छे से इसके साथ में मिक्स हो जाए। मलाई डालने से क्या होगा कि अगर आप इसको ज़्यादा देर कुक करोगे ना तो मलाई अपना घी रिलीज़ कर देगी और फिर सब्जी में टेस्ट नहीं आएगा। तो मलाई डालने के बाद में सिर्फ एक मिनट आपको कुक करना है बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। और जब आप मलाई डाल रहे हो ना तो उस टाइम आप ध्यान रखिए कि जो आपकी गैस की फ्लेम है वो बिल्कुल से स्लो होनी चाहिए, बिल्कुल स्लो होनी चाहिए, या फिर आप गैस की फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। फिर कई बार ऐसा होता है कि मलाई डालने के बाद में फट जाती है वो, तो ध्यान रखिए इस चीज़ का, या तो फ्लेम बिल्कुल स्लो कीजिए, फ्लेम स्लो होगी तो आपकी रेसिपी नहीं खराब होगी, अदरवाइज ध्यान रखना इस चीज़ का। ये छोटा सा टिप्स है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक फॉलो कीजिए। Thank you.